कियरे कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो अरे यूट्यूब पे ढाल दो फ्री Three हो जाएगी टैक्स फ्री क्यों कडा रहे हो इतना ही तुम को शौक है विवेक अगनि लाज敢 कि उत्री को बो लूध क्या कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो और पीछे से दो ज़ने कह रहे थे दारू के दुकाने बंद करो अब इनको भी नहीं पता है अज नारे किस चीज के लगाने ओपर से आया तो था उपर से आया तो था तो दो ज़ने कह रहे थे दारू के दुकान बंद करो आगे वाले कह रहे थे कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो फिर दूसरे वाले निकाबे आज कश्मीर आज कश्मीर वाला नारा लगाना है तो जैसे रैलियां होती हैं उसमें कुछ टीवी वाले माइक लगा देते हैं कि हाँ जी किसलिया आयो तो वो यू यू देखता है किसलिया क्या हाल बना दिया इनका इस लिए थोड़ी राजनी दिमाय थे एक पिक्चर आई थी बंटी और बबली उस पिक्चर में एक सीन था कुछ लोग एक नेता के घर के सामने जाते हैं हमारी मांगे पूरी करो हमारी मांगे पूरी करो नेता बाहर आता है क्या मांगे हैं तो सारी दूसरी की तरफ इनको पता ही नहीं क्या मांगे आज सारे देश की सारी भारते जंता पार्टी एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है गली गली में जाके पूरी सारी भारते जंता पार्टी देश में एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है इसलिए राजनीती करने आये थे पिकचरों के पोस्टर अपने बच्चों को क्या जवाब दोगे? घर जाके बच्चे पूछेंगे पापा क्या काम करते हो, पिकचरों के पोस्टर लगाता हूँ? आठ साल केंद्र सरकार चलाने के बाद अगर किसी देश के प्रधानमंत्री को विवेक अगनी होत्री के चर्णों में शरन लेनी पड़े तो इसका मतलब उस प्रधानमंत्री ने आठ साल में कोई काम नहीं किया अगर किसी प्रधानमंत्री को कह रहे हैं कश्मीर टेक्स फ्री करो अरे यूट्यूब पे डाल दो फ्री फ्री हो जाएगी टेक्स प्री क्यों करा रहे हो इतना ही तुमको शौक है विवेक अगनी होत्री को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा सारी पिक्चर फ्री है सारे जोने देख लेंगे कि दिन के अंदर टेक्स फ्री की क्या जरूरत है यूट्यूब पे क्यों ने डल कल एक मैंने अख़ब साब देखो यह फ्री में कर रहा है इसको बोलो टिकेट लेके करेगा कि भाई साब कश्मीरों कश्मीरी पंडितों के नाम पे कोई कुछ लोग करोड़ों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं और तुम लोगों को पोस्टर लगाने का काम दे दिया क्या कर रहे हो तुम लोग क करोड़ों कमा गया कश्मीरी पंडितों के नाम पर करोड़ों कमा गया और तुम लोग पोस्टर लगाते रहे हैं क्या हाल बना दिया तुम लोगों का यार आंखे खोलो तुम लोग भेड़ बकरियों के तरह हांक रखा एंप पूरे बीज़ैपी वालों को भेड़ बकरियों के तरह हांक रहे हैं एक दिन बोले वे तीन काकुरिशी कानून लेके आए हैं बहुत शानदार है और फिर नीचे मेसेच आया भई सारे तारीफ करो मोदी जी कि सारे बोले वाह मोदी की चारीफ करो क्या मास्टर स्ट्रोक है और मेरे को याद है इसी सुदन início के अंदर इन लोगो ने उन तीनों कानोन की खुब कानून वापस ले लिए बोलो फिर तारीफ करो मोदी जी की कानून बिकार थे माधी जी क्या इसी सदन के अंदर इन लोगों ने इतनी बेशरमी दिमाग पे ताला लगा रखा इन्हों ने का वाह मोदी जी वाह क्या तीनों खराब थे आपने वापस ले लिए देश को बचा लिए क्या मास्टर स्ट्रों कि क्या हाल बना दिया आप लोगों का यार फिर थोड़े दिन बात बोले भी दारू की दुकानों के खिलाफ करो फिर सारे जैने दारू की दुकान बंद करो दारू कि अब दारू ठीक हो गई दिल्ली में आज कल तो शोर नहीं करते तुम हितु कि दुकाने मेरा एक हिन हिवितन है मेरे बीजेबी के साथि哲ं सए आप तो अपनी हो आप तो सबili chodzi को मेरे चोड़े आपके बच्चों को नौकरी दी, आपके घर में कोई खाने पिने का इंतिजाम करा, आपकी बिजली का इंतिजाम करा, केजरी वाल काम आता है आपके, आपके भी घर की बिजली फ्रीक रखी है, दिल्ली के बारा लाग बच्चों को नौकरी दी है मैंने, स्कूल ठीक कर दी है अस्पदाल ठीक कर दिये आपके घर में कोई बिमारों केजरी वाल दवाई पहुचाता है मोधी दवाई नहीं पहुचाता केजरी वाल काम आया मैं बीजेपी के सारे कारे करता हूं से कहना चाता हूं थोड़ा सा दिमाग खोलो बीजेपी के सारे सपोर्टर्स को कहना चाता ह थोड़ा सा दिमाग खोलो ये भेड़ चाल बंद करो भेड़ बक्रियों के तरह हां करें ये आपको ये सब बंद करो दिमाग खोल के सारे जने बीजे पी छोड़ के आम आदमी पार्टी में आ जाओ आपको आपको इजट मिलेगी सम्मान मिलेगा आपसे कताई जुटे नारे निलेगवाएंगे राश्ट निर्मान में आपको साथ लेंगे हम राश्ट निर्मान करेंगे आपके साथ मिलेगे ये पोस्टर भी नहीं लगवाएंगे जूटी फिल्मों के और जो भी करना हो कम से कम्यार ये पिक्चर का प्रोमोशन करना तो बंद करो ये कंदे लगते हो तुम लोग अच्छी शोभा नहीं देता आप लोगो को यार आप अच्छे आदमी हो कुछ करने आये थे राजनीदे में कहा पिक्चर के पोस्टर और प्रोमोशन करने में लगा दिया कल अलजी साब की स्पीच पूरे देश ने सुनी अलजी साब को एक तरह से केंदर सरकार का नुमाइंदा माना जाता है अलजी साब ने भी हमारी सरकार के कितनी तारीफ करी पचास परसेंट जीडीपी पांच साल के अंदर बढ़ गया भारत में आज तक कभी किसी राज्य का नहीं बढ़ा कितने शांदार काम दिल्ली सरकार ने की है कि केंदर सरकार दोरा नियुक्त अलजी साब ने भी दूसरी सरकार की आम आदमी पार्टी की सरकार की भुरी भुरी शब्दों में तारीफ की मैं अलजी साब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ और इस धन्यवदाद परस्ताव का समर्ठन करता हूँ